आज की वीडियो में जानेंगे कि मार्च और एप्रिल के महने में आप कौन से तीन हेल ड्रिंक ले सकते हैं अब देखें जब भी विंटर सीजन खतम होके दूप बढ़ने लगती है तो काफी लोग इस समय पे शर्बत है, कोल्ड रिंग से, आइस्क्रीम है इस तरह की चीज़े लेना पसंद करते हैं लेकिन यह जो समय है यह आईरवेद के अमसार यह वसंत रूतू है अब जो पहले ठंडिया हुई तो उस समय पे शरीर में कफ दोश जमा होता है और जब धू बढ़ने लगती है तो यह कफ पिघल के इसका प्रकोब होता है तो यह वसंत रूतू का समय कफ के प्रकोब का समय है इस समय पे हमारा जठरागनी कम रहता है और कफ़ज विकार याने जैसे सर्धी, खासी या फिर भाइरल इंफेक्शन है इसके होने का चांस ज्यादा रहता है तो इस रूतू में हमने खान पान का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है तो चलिए देखते हैं कि इस सीजन में कौन से तीन हेल ड्रिंक्स आप ले सकते हैं नमस्ते, मैं हूँ डॉक्टर रूपाली जैन और आईरवेद फॉर एवरिवन में आपका स्वागत है सबसे पहला जो हेल ड्रिंक है वो है शहद का पानी अब दिखें ये जो शहद है ये शरीर में कफ को कम करता है इसका लेखन कर्म बताया हुआ है जो कफ कम करने वाला इसका नेचर है इसलिए जितनी भी जैसे चूरन है जो भी सर्दी खासी में जो चूरन दिये जाते है जैसे कि सितोपलादी चूरुन है तो ये हमेशा शहद के साथ मिक्स करके दिये जाते है ताकि ये शहद भी कफ को कम करने के लिए आपको मदद कर सके तो इस वसंद रुतु में जो शहद का पानी आपने लेना है उसमें एक ही साउधानी आपने लेनी है कि शहद को कभी भी गरम पानी के साथ या गुन होने पानी के साथ आपने नहीं लेना है तो नॉर्मल टेंपरेचर का जो पानी है उसके साथ आपने शहद लेना है उसमें भी अगर आप पानी को पहले उबाल के लेते हैं तो इस अगनी सांसकार से ये पानी भी पचने के लिए हलका होता है फिर ये पानी आप नॉर्मल टेंपरेचर पे आने दो और उसके साथ आप शहद मिलाके ले सकते हैं, जिससे कि आधा से एक ग्लास अगर पानी है, तो उसमें एक चमब शहद डालके आप इसे ले सकते हैं, जितनी आपकी प्यास से उतना ही पानी आपने लेना है, तो इस तरह से ये जो शहद का पानी है, ये वसंत रुतु में जो कफ़दोश बढ़त श्रीज में नहीं रखा है, तो इस तरह का चाज आपने लेना है, अब दिखें ये जो आईरवेद में तक्रबताया है, चाज को आईरवेद में तक्रबत कहा जाता है, तो इसके गून जो है तो ये लगू है, यानि पचने के लिए ये बहुत हलका है, दीपन करने वाला है याने हमारे जठरागनी को ये बढ़ाने वाला है, ये कसेले स्वात का है, और साथी में ये शरीर में कफ़ को कम करने वाला है, तो वसंद रुतु में जो खानपान बताया जाता है, इस तरह का खानपान आपने लेना है, तो इसमें हलका खानपान जो अगनी को आपके बढ़ कि आपने इसे अच्छे से मतना है, उपर जो मलाई आए उसको आपने निकाल देना है, तकि ये बहुत हलका हो, और फिर इसको अच्छे से छोका दे के वो जो मसाला चाचे वो आपने इस्तमाल करना है, छोके के लिए थोड़े से घी में आपने जीरा है, उसमें हींग है, कड इस बटर्मिल्क-ा-Saveण आप खाने के आखिर में कर सकते है अब देखिए आईरवेद में स्वाथ बताया स्वाथ को दिया हुआ है तो हमकिसे क NGO कसेला स्वाथ हने खाने के आखिर maar आपके में में आधे से ऐक कंटोरी है तो थोड़ा सा आप एक घुट पहले ले सकते हैं और फिर जितना बचा है उससे आप आपके खाने का एंड कर सकते हैं तो इस तरह से जो एक आईरवेद में आहार विधी भी बताया जाता है उसका भी पालन होगा और सीजन के अनुसार भी ये छाज आपको मदद करेगा और जो हमने आपको शहुत का पानी बताया था वह आप सुबभी ले सकते हैं सिर्ज इसमें जो पानी की कौंटिटी है वह आपने प्यास के अनुसार लेनी है तीसरे जो हेल ड्रिंग है इसके लिए आपने लगभग एक गलास पानी लेना है इसको उबालने के लिए रखना है और इसमें आपके पसंद के अनुसार जो भी spices है, जैसे कि सोंठ है, अजवायन है, काली मिर्च, लॉंग या जीरा ये आपने इसमें डालना है, उबालते समय इसमें ये जितनी भी आउशदिया है, ये शरीर में कफ को कम करने के लिए बहुत अच्छे से मदद करती है, तो इ शरीर में जो कफ बढ़ा हुआ है, उसको कम करने के लिए मदद करता है, भूख को खोलने के लिए, या जो हमारा जठरागनी है, उसको प्रदीप्त करने के लिए ये पानी भी बहुत अच्छे से मदद करता है, जो भी मसाले है, वो आपके पसंद के अनुसार आप कम या ज वस्त रहें, नमस्ते.